राजधानी पटना में कुछी घंटो की बारिश में पटना नगर निगम की पोल खोल के रख दी है हमारी मौजूदगी अभी बिरला मंदीर रोड के पास है और जहां पे हम मौजूद है वहां पे पहले आपको दिखा दे रहें बिहार मर्त एवं सिसु कल्यान समिती यह सरकारी एस्पताल है और इस्थितिया इलाज कराने आती है लेकिन जिस परकार से इस्थितिया जो है वह बिगर चुकी है अब बिहार में बिहार के कई अस्पताल जो है वह डूब चुके हैं और यह इस अस्पताल में तक्री बन सो की संख्या में महिलाय जो है वह इलाज कराने आती है और देखिए जहां पे अस्पताल की क्या कुछ इस्तिती है, अस्पताल के तमाम वाड हो, तमाम वहां पे पूर्जा कटने वाले कमड़े हो, या मरीज का इलाज जिस जगह पे होता है, सब कुछ डूब चुका है, बिहार के मुखमंत्री, नितिश कुमार, तेजश्वी यादव, ये लगातार काया जाएगा, लेकिन आप समझ ये, कि किस परकार से राधानी पटना में एक अस्पताल अपने बधाली की आसूर हो रहा है, जब भी कुछ घंटे की बारिस होती है, अस्पताल की स्थितिया जो है, वो बिगर जाती है, देखे अस्पताल के अंदर हम परवेश कर चुके ह और ये जो अस्पताल में जो डॉक्टर बैठते हैं, वो कच का नजारा हम आपको दिखा रहा है किस परकार से, समय लिखा हुए है कि इतने बज़े से, डॉक्टर जो है बैठते हैं, स्रीमती रीता सिना, स्रीमती नंदीता बोस, अमरीता सिना, स्रीमती रजनी सर्मा, ये अपने काम से कही न कहीं मौके पर आए नहीं है और अस्पताल में तालल लटका हुए है, तो समझ ये किस परकार से, जो डॉक्टर है, वो अपना मंचाहा रवया अपना रहे हैं, मनमानी कर रहे हैं, एक जो यहाँ पर सफाई करने वाली जो महिला है, जो दादी माहा है, व जो इलाज किया जाता है महिलाओ का, वो पूरी तरह से डूब चुका है, चारो तरफ जो अस्पताल जो है, वो जलमगन हो चुका है, और जो करमचारी यहाँ पर साफ सफाई करती हैं, कई सालों से यहाँ पर काम करें, यहीं पर रहती हैं, हाँ, आस है, बूरी होगा, यही आते हैं, पंदरा गो, बीश गो, कभी डस गो, अभी पनिया में कोन आवे है, पानी ना तो डेली आता है, जादा भी आता है, अभी तो यह गो बैटी है, आप अपना धियोटी पे आते हैं, यह रहते हैं, जेग भाद सब करते हैं, का करें आप, इसे खुला छोड़ दे है डाक्टर कैसे आवेगा, डाक्टर नरक में आवेगा, इस सब पेखाना भड़ा हुआ है, पेखाना के पानी सब खेने आता है, हम तो ही यह के बेटी हैं, महले की किस परकार से हम आपको नजारा दिखा रहे हैं, देख लिजे तेजस्वी यादव जी, मिसन सिष्टी के तहट, आप ये लाख दावा करते हैं, वादा करते हैं, कि जितने भी बिहार के अस्पताल हो, उनको सुधार लिया जाएगा, लेकिन आपके अस्पताल की हालत क्या ह किस परकार से पूरा इलाका जो है, वो कही न कहीं जलमगन हो चुका है, इस्तितिया खराब होते जा रही है, और इसका खामियाजा कहीं आम लोगों को भुगतना पर रहा है, अगर किसी को इलाज कराने की जरूरत इस इलाके में पर जाए, तो कहीं न कहीं जलमगन के पताल जिस आस में खोला गया था कि जो लोग यहां पे आएंगे उनका इलाज बेहतर तरीके से किया जाएगा लेकिन यहां पे पानी जमा होने के बज़े से डॉक्टर भी नदारद है और जिसके कारण मरीज भी आ रहे हैं तो वो बैरंग कहीं न कहीं वापस लोट जा रहे ह और बिहार में अगर स्वास्थ विभाग की बात कर ली जाये तो कहीं न कहीं स्वास्थ विभाग भी है आईस्यू में चला गया है और स्वास्थ मंत्री अभी वर्तमान में तेजस्वी आदब भी हैं उपमुख मंत्री भी हैं और जिस परकार से आपको इस महिला अस्पता की तस्वीरे हम दिखा रहे थे कि कुछ घंटों की बारिश में यह अस्पताल पूरी तरह से जल्मगन हो चुका है और जल जमाव के वजह से ना यहां पे डॉक्टर पहुचे और जो भी यहां पे मरीज अगर दिखवाने आएंगे भी तक नहीं तो उन्हें कहीं न कहीं बैर